Motorola के Edge 50 Fusion phone में आप यहाँ पे इंटरनेट स्पीड को कैसे इनेबल कर सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे मोटोरोला के यहाँ पे Edge 50 Fusion phone में यहाँ पे ये जो इंटरनेट स्पीड वाली यहाँ पे जो ये ऑप्शन जो है यहाँ पे मैंने इसको ऑन कर लिया है। आपके पास भी फ़ोन है मोटोरोला का Edge 50 Fusion वाला फ़ोन, और जिसमें आप ये इंटरनेट वाली ये जो सेटिंग जो है इसको यहाँ पे ढूंढ रहे हो, आपको नहीं मिल रही होगी, या फिर आप इसको ऑन करना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। तो चलिए बिना किसी देरी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे क्या करना होगा। देखो आप सेटिंग्स में जाते हो और यहाँ पे सेटिंग्स में जाके आप सर्च करते हो यहाँ पे स्पीड टेस्ट, जो कि यहाँ पे इंटरनेट की जो ये आपकी स्पीड होती है इसको आप जाके सर्च करते हो तो कहीं पर भी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, स्पीड टेस्ट ही मान लो या फिर यहाँ पे नेटवर्क टेस्ट। ठीक है, यहाँ पे आपको कहीं पर भी यहाँ पे ये ऑप्शन यहाँ पे सेटिंग्स में आपको देखने को नहीं मिलता है। अब देखो मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको यहाँ पे आपके मोटो यहाँ पे फिश फ्यूजन 50 फ़ोन में आपको ये देखने को मिलेगा। ठीक है, उसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा, देखो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, अपने फ़ोन को एक बार से अपडेट कर लो। ओके, अपने फ़ोन को एक बार से सेटिंग्स में जाओ, यहाँ पे देखो अपडेट के ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको हल्का से स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे देखो आपका मोटो का फ़ोन आ जाएगा, यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन दिखा जाएगा। यहाँ पे आपको जाके अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना है। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको अपडेट करने के बाद आपको सीधा जाना है, यहाँ पे आपको सीधा आपको जाना है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको अपने फ़ोन को अपडेट करने के बाद सीधा आपको जाना है यहाँ पे इस तरीके से नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखो मैं थोड़ा सा ब्राइटनेस दे देता हूँ अपने फ़ोन का, जैसे कि आपको क्लियरली दिख जाए सारा। यहाँ पे आपको जो जो है यहाँ पे नेटवर्क स्पीड के नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन अपडेट करने के बाद। अगर आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो मैं आपको बताता हूँ दूसरा ट्रिक फॉलो करना है, दूसरा सेटिंग को आपको फॉलो करना है। तो दूसरा सेटिंग क्या है, देखो सबसे पहले प्ले स्टोर ऐप को ओपन करो एंड यहाँ पे आपको सर्च करना है इंटरनेट स्पीड। देख सकते हो दोस्तों इंटरनेट स्पीड मीटर लाइट, आपको ये वाली एप्लीकेशन जो है प्ले स्टोर में देखने को मिल जाएगी। जैसे सर्च करोगे यहाँ पे हल्का सा स्क्रॉल, यहाँ पे सर्च करने के बाद हल्का सा स्क्रॉल डाउन करो, यहाँ पे सेकंड नंबर पे ही मिल जाएगा ये वाली इंटरनेट स्पीड वाली एप्लीकेशन। आप इसको डाउनलोड करना है, ओपन करना है प्ले स्टोर से डायरेक्ट। ओपन करते ही सबसे पहले नोटिफिकेशन का परमिशन मांगेगा, ग्रांट परमिशन का ऑप्शन पर क्लिक करके इसको जस्ट यहाँ पे अलाउ करना होगा। यहाँ से इसको परमिशन दे देना चाहिए। परमिशन देने के बाद कुछ भी यहाँ पे आपको नहीं करना है, जस्ट यहाँ से आपको बैक करना है। एंड ऊपर देखो यहाँ पे मेरी नेटवर्क स्पीड आ चुकी है, आप देख सकते हो ऊपर की तरफ यहाँ पे आप लाइव देख सकते हो, यहाँ पे मेरा इंटरनेट स्पीड आ चुका है। जैसे कि यहाँ पे इंटरनेट स्पीड भी बढ़ रहा है अभी यहाँ पे आपके सामने, इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा।